मानी अध्यक जी मानी अध्यक जी कौंग्रेस या उसके समर्थक गल किस तरह से लोककंत्र का गला धोटते हैं वो मैं गुदारन हूँ मैं गाउ में पैदा हुआ मेरे माँ पिता जी आज भी गाउ में रहते हैं आज जब मैं पार्लेमेंट के लिए चल रहा था तो मेरी माँ आज एम्स देवघर में भरती है सर उसने मुझे फोन किया कि बेटा यदि पार्टी तुमको मौका देती है तो आज इस बिल के बारे में जरूर बोले और इसलिए कहा उसने कि जो महिला है सर आज यदि सारे पुरुस यहां मौझूद है उसका कारण महिला है यदि महिला नहीं होती तो पुरुस का कोई existence नहीं होता और आज चुकि कॉंग्रेस की गलत फामी है गलती है सर और ये जितने अपोजिशन के लोग हैं वो इतने वर्सों तक इस बिल को लेकर नहीं आए हमारे मानने प्रदान मंत्री जी ने ये नैतिक साहस दिखाया हमारी पार्टी ने ये नैतिक साहस दिखाया आज हम दिल लेकर आए हैं इनके पेट में डर्डो रहा है हम दर्सों से सुनते रहे सर लेकिन क्या हुआ? इस देश में महिलाएं स्कूल एजूकेशन के लिए परिशान थी. जब तक माननी अटल व्यारी बाजपी जी की सरकार नहीं आई, सर्व सिख्षा अभियान इस देश में नहीं आया, महिलाओं का जो है सिख्षा का लेवल नहीं बढ़ पाया से. महिलाएं यदि बच्चियां स्कूल जाती थी, तो उनको जो है, खाना बना कर जाना पड़ता था सर्व. और इसको जब हमारे प्रधान मंत्री जी ने देखा, तो मिड़े मिल स्कीम जब तक की सरकारी स्कूलों में लागू नहीं हुआ, तब तक महिलाओं की संक्या, बच्च स्कूलों में सोचाले बनाकर महिलाएं कैसे अच्छा से पढ़ेंगी, बत्या कैसे आगे बढ़ेंगी, उसी का ये उधारन है और उससे आगे बढ़कर, आज जो कल से लेकर, परसों से लेकर मानने प्रधान मंत्री जी लगातार बोल रहे हैं, कि सही समय है, यही समय, और इ हैं, और हम उनका जो है, आदर और रमन करते हैं, कि उन्होंने महिलाओं को आरक्षन देने का फैसला की, सर मैं पढ़ रहा था, काफी बाते कहीं, मैं केवल दो-तीन चीजें बताना चाहता हूं, फिर अपने विसे पर आऊंगा, यह देश इस सम्विधान से चलता है, और इ पूनिया जी ने भी बोलते हुए बाते कहीं, कि अभी क्यों नहीं लागू कर दिया, कब से लागू कर देंगे, यह देश सम्विधान से चलता है, मैं आर्टिकल 243D और आर्टिकल 243D जिसके लिए कि उन्होंने बड़ा आपने आपको गौरवानमीत महसूस किया, कि हमने पंचायत में जो है महला रिजर्विशन लागू किया, बड़ा अच्छा किया, लेकिन यह आर्टिकल में 243D और 243D हमने तो नहीं दिया, आप दोनों को पढ़ लीजिए, 243D और T क्या पंचायत में किस तरह से रिजर्विशन होगा, और मिनिस्फल कॉर्परेशन में किस इस रिजर्विशन होगा, आपने उसके लिए कभी OBC की बात तो नहीं कि, यदि इस आर्टिकल में, यदि आपने डाला होता OBC की बात, तो आप जब करिए बहुत अच्छा, इतने परसों से आपको नहीं दिखाई दिया, उसी तरह से 1947 से लेकर 49 तक ये पूरा समिधान सभ में reservation की बात नहीं की, विधान परिशद में बात नहीं की, आज भी राजिसवा में शिरूल कास और सीरूल ट्राइब को reservation नहीं है, आप कौन सी नहीं बात कि अबर political angle के लिए ले आते हैं, आपने जब नहीं किया, जब तक आज तक भारत के समविधान में ये कहा गया, कि र बिदान परशद में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा और जब मानिये प्रधान मंत्री जी और भारती जन्ता पार्टी इस बिल को लाती है तो आप कहते हैं राजिसवा में रिजर्वेशन नहीं है बिदान परशद में रिजर्वेशन नहीं है आप पंचायत में कहिए कि कोई OBC को reservation नहीं होगा चाहे municipal corporation में कोई OBC को reservation नहीं होगा और article 82 है sir जो adjustment of each census की बात कर रही है और seat बहाने की बात सब पढ़ लीजेगा इस article को इसमें कहा गया है कि 2026 तक सभी चीज़ों को हमने freeze कर दिया है आप unconstitutional काम करना चाहते हैं आप उसके उपर जो है काते हैं कि 2024 से लागू कर दीजिए तुरत सुप्रिम कोट में जाएगा और सुप्रिम कोट में तुरत वो इस्टर्डाउन हो जाएगा क्या आप चाहते हैं कि महिलाओं को reservation नहीं दे और जिस तरह से आप केवल राजनिति के माध्यम से इस महिला reservation को लॉलीपाप बनाते रहे घुमाते रहे वही भारती जन्ता पाट्टी करे हमारे प्रधान मंत्री जी हैं जो कहते हैं कि जिसकी मैं सुरुबात करता हूँ उसका अंत भी करता हूँ यदि ये महिला reservation यहां आया है तो महिलाओं को अधिकार मिलेगा मिलकर रहेगा दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं रुख सकती है लेकिन इनके यहां क्या दिक्कत है सर इनके यहां सबसे बड़ी दिक्कत है और अभी जितने speaker बोलने वाले हैं सर वो speaker दो हजार शब्विस में ये article आर्टिकल 82 पढ़िए संभिधान को जो है पढ़िए जो संभिधान में लिखा हुआ है कि सेंसस होगा सेंसस के बाद डिलिमिटेशन होगा और डिलिमिटेशन के बाद जो है हम उसको लागू करेंगे और ये article 82 का रहा है ये 82 का रहा है सर सर पूरे पूरे देश दुनिया में कोरोना के कारण लोग मरे माने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड लोग बच गए इस पारलिमेंट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समस्या हुई सर लोग सभा, राजजी सभा, लॉबी सभी जगा सांसाग बैटकर कानून पास करते रहे भाई मरता था तो भाई का लाज जलाने के लिए कोई नहीं जाता था पिता मरते थे तो पिता का लाज जलाने के लिए बेटा नहीं जाता था उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद आपका तो आपने क्यों नहीं कराया, कितने लोग थे जो रोड पर घुम रहे थे, कितने लोग थे जो खाना खिला रहे थे, सारे जगा के ट्रेन बंद थे, सारे जगा की स्थितियां बंद थी, भागलपूर, पूरा जो है, भारत जो है, किस तरह के विकट पर स्थिति में थ सर मानिय प्रधान मंत्री जी 140 क्रोड लोगों को बचा के लाए हैं और सेंसस जो संबेधानिक चीज है उसको जब हम लागू करेंगे ये लागू होगा आज आपका रहें क्यों ने लागू किये देश में फिर से ये गलत तरह का माहौल पैदा करने की कोशिस करने सर दोहजार 20 और 21 के माहौल के बाद करोना के बाद कैसे सेंसस लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मानिय ग्री मंत्री जी बैटे हैं हमेशा करते हैं कि मैं कोई गैर संबेधानिक काम नहीं करूँगा कोई असंबेधानिक काम नहीं करूँगा यदि सेंसस होना है तो उसका भी ये अपने जो 26 पार्टियों का एक जो घमंडिया गठबंदन मनाया है सर, इंडी एलाइंस, इंडी एलाइंस, उसके सारे नेताओं का मैं भासन पढ़ रहा था, आज सोनिया जी जब बोल रही थी, तो मुझे लग रहा था कि वो राजनीती से उपर उठ कर बोलेंगे, क्यों महिलाओं ने पार्लेमेंट के अंदर और पार्लेमेंट के बाहर सबसे ज़्यादा वो आवाज उठाई, वो बेंगॉल की गीता मुखर जी थी, और भारतिय जनता पार्टी की सुस्वा सुरास थी, ये दोनों यदी नहीं रहती, तो आज ये दिन भी देखने को नहीं मिलत तेतिस परसेंट यदी रिजर्वेशन, लोकसभा और विधान सभा में यदी लागू होने वाला है और मानिय प्रदान मंत्री जी लेकर आये हैं इन दो महिलाओं का, लेकिन सोनिया जी ने अपने पूरे भासन में ना गीता मुखर जी का जिक्र किया, ना सुस्मा सुराज क जी किया, यह किस तरह की राजनीती है, अपना क्रेडिट लेना जाती है कि हमारा बिल है, यह बिल आपका नहीं है, आप जो बिल लेकर आए, वो गलत बिल है, और यदि इसके लिए किसी ने आंधोलन किया, तो वो गीता मुखर जी है, वो सुस्मा सुराज है, आपने यह न आप को ये मानना पड़ेगा दूसरा सवाल है कि इनके जो अपोजिशन के लोग है सर जो 26 पार्टियों का इंडि गटवनन मना है इसमें आप समझे इनकी भावना कैसे महिलाओं के बारे वे यह कैसा सोचते हैं अब नहीं रहें इसी सदन के सदस थे राजसवा के सदस थे इनके पार्टी के बड़े नेता थे अपोजिशन के वो कहते हैं कि परकटी महिलाएं आ जाएंगे क्या महिलाओं के लिए इस तरह की बाते हो नहीं चीए दूसरी बात दूसरी बात जो है ये दूसरे नेता जो है 2011 में मैं अध्यक जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूँ और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पार्लेमेंट में दो बार संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बन कर आया अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजना जी सवों के साथ काम करने का मोगा मिला सर्थ 2011 और 2013 में दो भेंकर घटना हुई इसी वेल में 2011 में जब 2010 में ये बिल पास हो गया राजसभा में और जब यहां 2011 में जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे बिल लेकर आए और जब बिल उद्धर से इंट्रोड्यूस हो रहा था इनी के सहयोगी दल के सांसदों को इसी कॉंग्रेस में इसी वेल में पीटा साथ दो बिल था एक महिला रिजर्वेशन का 2011 में और 2013 में प्रमोशन इन रिजर्वेशन और प्रमोशन इन रिजर्वेशन में मैं जब बात करूँगा तो ये पूरे के पूरे बेंच खड़े हो जाएंगे सर यही वी नरायन स्वामी बिल को पेस कर रहे थे समाजबादी पार्टी के यस्वीर सिंग, सिडूल कास थे सर यही अस्वीर सिंग यहाँ पार्लिमेंट में उस तरफ से गए वी नरायन स्वामी का उन्होंने बिल खीच लिया इस पार्लिमेंट में, इसी लोग सवामे सर, सबसे पहले बेल में यदि उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया तो यही मैडम स्वीमती सोनिया गादी जीते और नीरत सेकर वहाँ खड़े थे, मुलाइम सिंग यादब बाहर थे, और मैं वहाँ से कूत का टेबल पर आया और मैंने कहा कि आप यहाँ की तानासा नहीं हैं, आप यहाँ की रानी नहीं हैं, इस वेल में आप मार पिट नहीं कर सकती हैं, और इनके जो तिने अस मुतेबार से लेकर सबनूस को पिटा, यह दो रोग घटनाएं जो है, चाहे महला रिजर्वेशन का हो, चाहे यह प्रोमोशन रिजर्वेशन का हो, यह पारलिमेट है सर, सब को सत्य बोलना चाहिए, और मुलाइम सिंग यादब ने कहा, यदि बीजेपी नहीं होती, त तो आज के डेट में हमारे सांसद नहीं बसते, आपने तो सांसदों के हद्या करने की गोस्षिस के, और उसी दल के साथ, उसी 26 दल के साथ, यह आए हैं जिनका की मांग सिकता ही नहीं है, कि महला को रिजर्वेशन मिले, चाहे वो रास्टे जनता दल है, चाहे वो समाजबा इस सम्विधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारने के 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लागू हुआ, उसी के कारण यह कभी OBC रिजर्वेशन की बात करते हैं, कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं, राज्यसभा में जो है उसको अधिकार देने की बात करते हैं, वि गरीब परिवार के बेटे होकर इस पार्लिमेंट में आए हैं से, जैसे मैंने बात कहीं कि मेरे माँ पिताजी, मेरे माँ पिताजी, आज भी गाउं में रहते हैं, यदि बाबा सहाब अंबेदकर का या संविधान नहीं होता, भारती जन्ता पार्टी नहीं होती, उस दिर म मैंने कहा, उस दिर मेंने कहा, कि आपने गाउं नहीं देखा है, गरीबी नहीं देखा है, महिलाओं के स्थितिया नहीं देखी, आपने जो जो कानून पास किये, वो महिलाओं के खिलाफ है, यदि 498 आपने पास किया, जिसका आप क्रिडिट लेना चाहते हैं, तो उसमें स पूरुस से ज़्यादा महिलाएं ही जेल में बंद हैं डॉरी के केस में जिस तरह से आपने बनाया आज यदि आपने कई एक कानून ऐसे पास किये हैं जिसमें लोग महिलाओं को नौकरी देने के लिए तयार नहीं होते हैं आपने महिलाओं को रोकने का प्रियास किया कर आए हैं जो मानने प्रधान मंत्री जी के नेत्रित में ये इतिहास रसने जा रहा है और ये जो एतिहासिक पल है और इस्पिकर साहब आपके जीवन का जो एतिहासिक पल है कि उस कुर्सी पर आप भी राजबान है जिस पल में ये इतिहास बन रहा है वो केवल और केवल मान 243D और 243D जिन आधार पर ये सम्विदान चलता है, उसके आधार पर इसके आधार पर लाइक, फॉलो आणि सबस्क्राइब करा, तस सर्व नोटिफिकेशन सथी बेल आइकॉन प्रेस कराईला विशुरूनका.